ख़बर चप्राबियार से जब मढ़ोरा रेफरल अस्पिताल का काम मस्दूरों को बकाया नहीं मिलने के कारण बंद हुआ बताते चलें कि हाईवा कंट्रक्शन कंप्णी द्वरा मढ़ोरा रेफरल अस्पिताल का कार करने में लगने वाले मस्दूरों के ठीकादार मुकेस क कंपनी के मालिक मुकेस कुमार ने अपनी कारे किया मजदुरों के साथ मिलकर आज मढ़ोरा रिफरल अस्पताल के सामने एक दिवसी धरना प्रोदेशन कर अपना विरूत प्रगट किया मुकेस कुमार ने बताया कि मैं विगत दो वर्सों से अपने मजदुरों के साथ यहां क कारे कराक रहा था आस्वासन पर आस्वासन देने के बाद मुझे पांस लाख पचासी हजार का एक चेक दिया गया जो की बोनच हो गया यह संस्था मेरे साथ फ्राट किया जब तक पूरी बकाय रासी नहीं मिलेगी तब तक कार आरभ नहीं होगा वहीं इस कार बंद एवं ब पताल का मामला देखिए मैं सुदू से लेकर उपर तक अभी मैं बिल्डिंग त्यार किया हूं मैं लेबर पेमेंट में काम करता हूं ठीक है और मेरा अठारा लग सत्तर अजार लिखीत में मेरे को मिला है जो हिसाब होने के बाद में दो लाट रुपया मेरा उपर का भी न अभी तक टोटल पेमेंट है जो अठारे लग सतर राज दो लग बीस लग सतर अभी नहीं मिला है अभी अभी आप लोग एक बैठक रखे हुए थे अभी क्या निश्कॉर्स निकला और क्या करेंगे अभी वो लोग कोई सुनवाई नहीं है वो खले काल बटाल करने माले है जो मेन मालिक है वह हमसे बात नहीं करता है और फॉन भी नहीं नहीं उठाथा है मैन मालिक का नाम क्या थाए फिरेंदर सिंगा वह घुलियर करें किसी से भी काम करें हमें कोई मतलब नहीं है अब यह पदाधिकारियों को इससे ओगत करा है है ख़िधियों साहब जो है कि ठ क्या नाम पड़ेगा और आपका और आपका एजन्सी का नाम क्या है जिसके अ कहा मकान पड़ेगा आपका